भाई साहब, Oman कभी भी कम सैलरी में मत आइए भाई साहब। मैं आपको बार बार बोल रहा हूँ कि Oman में कम सैलरी पे बिल्कुल भूल कर भी मत आइए। देखिए, यहाँ पे आने के बाद मैं हाथ जोड़ के आपसे विनती करता हूँ, कम सैलरी में आते हैं तो आप कभी भी आगे नहीं बढ़ सकते हैं, आप हमेशा परेशान ही रहेंगे। कभी भी आना है तो अच्छे सैलरी में आए, थोड़ा टाइम लीजिए, लेकिन आपको अच्छे सैलरी में आना है। मैं आपसे बार बार यही बात बोल रहा हूँ, आप लोग नहीं समझ रहे हैं। कम सैलरी में आते हैं और यहाँ पे आने के बाद जो जो आपको प्रॉब्लम फेस करना पड़ेगा वो आपको नहीं मालूम है। यहाँ पे आने के बाद आपको मालूम चलेगा। अगर कोई भी भाई हमारे Oman country में, आपको अगर Oman country में कोई है, अगर कम सैलरी पाने पे क्या-क्या दिक्कत होता है भाई साहब, एक बार कमेंट करके बता दीजिएगा सबको। मैं आपसे हाथ जोड़ के विनती करता हूँ। तो इसी टॉपिक पे मैं आपको बताने वाला हूँ कि कम सैलरी में लोग कैसे आ जाते हैं, क्या-क्या प्रॉब्लम फेस करना पड़ता है, क्या-क्या दिक्कत उठानी पड़ती है कम सैलरी में आने के बाद। सारी इन्फॉर्मेशन मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूँ, तो इसलिए अपने भाई को सपोर्ट कीजिए। आप लोग के सपोर्ट के बिना मैं कुछ नहीं कर सकता हूँ। जो भी इन्फॉर्मेशन देता हूँ, जब तक आप सपोर्ट नहीं करेंगे तब तक और भी लोगों तक नहीं पहुँच पाएगी, तो प्लीज़ सपोर्ट कीजिएगा ज़रूर। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, कभी भी अगर Oman country में आना है तो कम सैलरी मत आइए। कम सैलरी में आने का मतलब समझते हैं आप लोग, आपका पैसा कितना बचेगा। अगर मान के चलिए कि अगर मान के चलिए कि Oman में अगर सौ, सौ रियाल पे अगर आते हैं, सौ ओमानी रियाल पे आते हैं तो आपको कितना मिलेगा। मान के चलिए अगर ओवर टाइम भी करते हैं तो आपको ज़्यादा से ज़्यादा अगर चार घंटा अगर डेली का ओवर टाइम करते हैं तो आपको बनेगा तो कम से कम 160, 170 ओमानी रियाल बनेगा। इसमें से अगर कंपनी खाना देती है तो ठीक, अगर कंपनी खाना नहीं देती है तो उसमें से 30 रियाल आपका खाने में चला जाएगा, 10 रियाल जो है आपका चाय पानी, नेट वोट जो भी रिचार्ज है उसमें चला जाएगा, यानी कि 40 रियाल उसमें से चला जाएगा। 40 ओमानी रियाल जो है आपका चला गया, बचा कितना आपका 120 ओमानी रियाल। 120 ओमानी रियाल घर भेजेंगे तो कितना बनेगा, 25 से छब्बीस हज़ार रुपया बनेगा। भाई साहब, इतनी दूर आते हैं विदेश में काम करने के लिए और 25 से छब्बीस हज़ार रुपया कमाएंगे तो क्या फ़ायदा मिलेगा? क्या आपको नहीं लगता है कि विदेश आने का मतलब जो है कम से कम तीस हज़ार के नीचे नहीं बचनी चाहिए? तीस हज़ार के नीचे अगर बचता है तो आपको कोई फ़ायदा नहीं है। भाई साहब, एक मोटा मोटी बात मेरी सुन लीजिए।
देखिए, कोई भी अगर नौकरी करता है Oman में तो बहुत लोगों को जो है अपना बिजनेस करने में शर्म लगता है। जैसे कि मान के चलिए कि कहीं चाय का दुकान खोलना है तो चाय का दुकान वो नहीं खोल सकते हैं। क्यों? क्योंकि उनका शर्म है, लाज है। भाई साहब, आज के डेट में कोई भी चीज़ का जो है नामुमकिन नहीं है। जो जैसा फील्ड है वो उसी में अपना मुकाम बना रहा है, चाहे कोई पकौड़ी वाला हो, चाहे चाय वाला हो, चाहे कोई भी हो। देखिए भाई साहब, इंडिया में क्या हो गया है, इंडिया में इतने बड़े बड़े पढ़ पढ़ के लोग जो है एमबीए चाय वाला, ग्रेजुएट चाय वाला, तो फलाना चाय वाला, तो इंजीनियर चाय वाला, भाई साहब ये सब क्या कर रहे हैं। तो इसलिए ये अपना फील्ड में उसी लाइन में जो है मुकाम बनाना चाहते हैं। तो इसलिए मैं आपको बोल रहा हूँ, जो भी आप लाइन में है उसी में आप मुकाम बनाइए। अगर पच्चीस हज़ार कमाना है तो Oman country में मत आइए, अगर आपको तीस हज़ार कमाना है तो Oman country में आइए, नहीं तो मत आइए। क्योंकि इंडिया में भी अगर चाय का दुकान खोलते हैं, अगर अच्छी क्वालिटी का चाय बेचते हैं ना भाई साहब, अगर एक चाय पर अगर दो रुपये भी प्रॉफिट होता है, अगर हज़ार चाय बेच देते हैं तो आप जोड़ लीजिएगा कितना पैसा बच जाएगा आपका। इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि ये बात मेरी ध्यान से सुन लीजिएगा। कभी भी अगर इंटरव्यू जाता है हमारे इंडिया में और गांव देहात में इंटरव्यू लेने के लिए पहुंचते हैं क्लाइंट, तो समझ लीजिएगा कि सैलरी कम लगेगा। अगर यही आप जाते हैं कहीं इंटरव्यू देने के लिए मुंबई, दिल्ली, कलकत्ता कहीं भी, तो समझ लीजिएगा कि सैलरी आपका अच्छा लगेगा। क्यों? क्योंकि वो आपके पास नहीं आए हैं, आप वहाँ गए हैं। और गांव देहात में क्या है, मुंबई दिल्ली छोड़ के वो पहुंच जाते हैं गांव गांव में कि कम सैलरी में हमको आदमी मिल जाएगा। तो इसलिए मैंने आपको बार बार रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि कम सैलरी में भूल कर मत आइएगा Oman देश के अंदर में आना है तो अच्छे सैलरी में आइए। और कहाँ से आपको अच्छा सैलरी मिलेगा इसके बारे में मैं वीडियो बना चुका हूँ। आपको मैं ऑफिस का नाम जो है, ऑफिस का एड्रेस, सारी टोटल जो है मैं अपना वीडियो बनाया हूँ। आई बटन में आपको लिंक दे दूँगा, आप जाके सर्च मारिएगा, आपको मिल जाएगा। ठीक है, तो मैंने सारी इन्फॉर्मेशन दे दी है। जल्दी जाइए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, अपने भाई को सपोर्ट कीजिए ताकि आपका भाई और भी अच्छी तरीके से आपको जानकारी दे सके। चलिए, जय हिंद, जय भारत।